हेलो दोस्तों, welcome to relatechemistry. I hope all of you are doing well. दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं group theory का एक important topic centre of symmetry, है ना। और इसे हम लोग inversion centre भी कहते हैं और इसे हम लोग, अ, स्मॉल आई से रिप्रेजेंट करते हैं दोस्तों। तो ये क्या होता है उसको हम लोग देख लेते हैं। इफ़ एन इमेजिनरी पॉइंट, है ना, ये क्या होता है, एक प्रकार का इमेजिनरी पॉइंट होता है ना। इसे हम लोग मॉलिक्यूल में इमेजिन करते हैं। जिस प्रकार से हम लोग एक्सिस ऑफ symmetry में एक्सिस को इमेजिन करते थे मॉलिक्यूल में, और प्लेन ऑफ symmetry में प्लेन को इमेजिन करते थे, इसी तरीके से हम लोग centre of symmetry में हम लोग मॉलिक्यूल में पॉइंट को इमेजिन करते हैं दोस्तों। So if an imaginary point is drawn from an atom to the centre of the molecule and extended on the other side by the same distance and meets a similar atom, the molecule is said to possess a center of symmetry, है ना। इसका क्या मतलब हुआ, यदि एटम से लेकर के मॉलिक्यूल के सेंटर तक हम लोग एक पॉइंट को खींचे तो और दूसरी ओर समान दूरी तक बढ़ाए तो हमें क्या मिलेगा, इसी मॉलिक्यूल के समान हम लोगों को दूसरा मॉलिक्यूल देखने को मिलेगा, है ना। सेम डिस्टेंस में अगर बढ़ाए तो सिमिलर मॉलिक्यूल हमें देखने को मिलेगा। इसे हम लोग centre of symmetry कहते हैं। अगर हम लोग इस डेफिनेशन के हिसाब से देखें तो सपोज़ ये हमारा कोई मॉलिक्यूल है, तो इस डेफिनेशन के हिसाब से क्या होगा, जैसे यहाँ पर हम पॉइंट इमेजिन किए हैं ना, तो यहाँ से यहाँ तक हम लोग आए हैं ना, और वापस सेम डिस्टेंस हम लोग यहाँ तक भी बढ़ाए तो हमें सेम मॉलिक्यूल दिखना चाहिए, है ना, सिमिलर मॉलिक्यूल हमें मिलना चाहिए। तो इसे ही हम लोग कहेंगे centre of symmetry. और इसे हम लोग inversion centre क्यों कहते हैं, क्योंकि हम लोग जब centre of symmetry अप्लाई करते हैं तो ये मॉलिक्यूल जो है वो इन्वर्ट हो जाते हैं। जैसे कि हम लोग यहाँ पर अपने समझने के लिए यहाँ पर नंबरिंग कर दे तो, है ना, जब हम लोग centre of symmetry हम लोग अप्लाई करेंगे तो कैसे हो जाएगा ये, इसका स्ट्रक्चर, ये दूसरा मॉलिक्यूल यहाँ पर आ जाएगा और ये पहले नंबर वाला मॉलिक्यूल सेम डिस्टेंस में यहाँ पर आ जाएगा दोस्तों, यहाँ पर। तो इसे ही हम लोग कहते हैं centre of symmetry या सेंटर ऑफ इन्वर्जन, है ना। हम लोग इस डेफिनेशन की मदद से भी समझ सकते हैं centre of symmetry को। जैसे कि it, uh, is an imaginary point, है ना, ये इमेजिनरी पॉइंट होता है in the molecule which inverts all the atoms of the molecule in such a way that the equivalent orientation of the molecule is obtained. इसका क्या मतलब हुआ, जैसे कि हम लोग जानते हैं कि ये इमेजिनरी पॉइंट होता है। जैसे हम लोग किसी मॉलिक्यूल में ये इसे इमेजिन किए तो इससे क्या होगा, जो एटम है वो इन्वर्ट हो जाएगा और हमें इक्विवेलेंट ओरिएंटेशन देखने को मिलेगा। जैसे यहाँ पर मिल रहा है ना इक्विवेलेंट ओरिएंटेशन, ये बी के जगह बी ही आया लेकिन ये दूसरे नंबर वाला बी है, तो ये क्या होगा, इक्विवेलेंट ओरिएंटेशन होगा। हम लोगों ने इसे हम लोगों ने दोस्तों एक्सिस ऑफ symmetry में भी डिस्कस किया है कि equivalent orientation and identical orientation क्या होता है, ठीक है। तो ये हमारा इक्विवेलेंट ओरिएंटेशन ये हमें मिलेगा दोस्तों, है ना। यहाँ तक क्लियर है। हमने क्या किया, बस इस तरीके कोई मॉलिक्यूल है उसमें हम लोगों ने पॉइंट इमेजिन किया और हमें सेम डिस्टेंस में हमें इधर बढ़ाएं या चाहे इधर बढ़ाएं, हमें इक्वल डिस्टेंस में हमें सेम एटम देखने को मिलने चाहिए, तब यहाँ पर होगा centre of symmetry या inversion centre, है ना। और centre of symmetry अप्लाई करने पर दोस्तों ये जो एटम होते हैं वो इन्वर्ट हो जाते हैं ना। जैसे कि ये टू नंबर वाला यहाँ पर आ जाता है और वन नंबर वाला यहाँ पर आ जाता है दोस्तों centre of symmetry अप्लाई करने पर, है ना। जैसे हम लोग इस एग्जाम्पल के जरिए समझे इसे तो देखिएगा, यहाँ पर देखिए ये हमारा P T C L four two minus ion का स्ट्रक्चर है, इसके सेंटर में हमारा प्लेटिनम है और यहाँ पर हम लोगों ने पॉइंट इमेजिन किया है दोस्तों, है ना। तो हम लोग चाहे राइट हैंड साइड में आगे बढ़ें या लेफ्ट हैंड साइड में आगे बढ़ें, हमें जैसे हम लोगों ने यहाँ लेफ्ट हैंड साइड में आगे बढ़े तो हम लोगों ने जैसे हम लोगों ने यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में आगे बढ़ा तो है ना, तो हमें ये क्लोरीन एटम देखने को मिला। अगर हम लोग सेम डिस्टेंस यहाँ भी ट्रैवल करें राइट हैंड साइड में तो हमें क्लोरीन एटम ही देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर inversion centre प्रेजेंट है दोस्तों। सिमिलरली हम लोग इस अपवर्ड डायरेक्शन में बढ़े या डाउनवर्ड डायरेक्शन में बढ़े, हमें हमें क्लोरीन एटम देखने को मिलेगा दोस्तों। तो यहाँ पर हमारा inversion centre प्रेजेंट है। और जैसे कि हम लोगों ने डिस्कस किया है फ्रेंड कि इसे हम लोग inversion centre भी कहते हैं ना, तो ये centre of symmetry अप्लाई करने पर या पॉइंट इमेजिन करने पर ये जो एटम होता है उसका अल्टरनेट जो पोजीशन होता है फ्रेंड्स वो चेंज हो जाता है। जैसे कि यहाँ पर थ्री के जगह हम लोगों ने यहाँ पर वन लिख दिया है दोस्तों, है ना, तो ये चेंज हो गया दोस्तों। और वन के जगह हम लोगों ने थ्री लिख दिया तो ये इन्वर्ट हो जाता है दोस्तों centre of symmetry अप्लाई करने पर, इसलिए हम लोग इसे inversion centre कहते हैं, है ना। सिमिलरली यहाँ पर फोर के जगह यहाँ पर टू टू आ गया दोस्तों, है ना, inversion centre अप्लाई करने पर, और टू की जगह फोर, इस तरीके से इसमें इन्वर्जन देखने को मिलता है P T C L four two minus ion में, है ना। अगर हम लोग दूसरा एग्जाम्पल लें तो ये है हमारा trans one two difluoro ethylene, इसका केमिकल फार्मूला ये होता है C two H two F two, है ना। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा दोस्तों, जो हमारा centre of symmetry है वो केवल और केवल मॉलिक्यूल के ट्रांस फॉर्म में ही देखने को मिलता है। जैसे कि हम लोग इसका सिस फॉर्म देखते हैं तो इसमें centre of symmetry एब्सेंट होता है दोस्तों, centre of symmetry उसमें नहीं पाया जाता, ठीक है। तो ये इसका स्ट्रक्चर है।
तो हम लोग दोस्तों इसे इसके मदद से भी समझ सकते हैं। जैसे यहाँ पर हम लोगों ने पॉइंट इमेजिन किया है ना, अब हम लोग इस डायरेक्शन में आगे बढ़ते हैं तो हमें हाइड्रोजन एटम देखने को मिलता है, और अगर हम लोग सेम डिस्टेंस या इस डायरेक्शन में भी ट्रैवल करें तो हमें हाइड्रोजन एटम देखने को मिलता है दोस्तों। तो यहाँ पर inversion centre प्रेजेंट है, है ना। सिमिलरली इस डायरेक्शन में आगे बढ़ने पर हमें फ्लोरीन एटम देखने को मिलता है दोस्तों, और इस डायरेक्शन में भी आगे बढ़ने पर हमें फ्लोरीन एटम सेम डिस्टेंस में देखने को मिलता है। तो यहाँ पर inversion centre या centre of symmetry प्रेजेंट है वन टू डाइफ्लोरोएथिलीन के केस में, है ना। तो इसमें इन्वर्जन कैसे हो रहा है दोस्तों उसको देख लेते हैं। तो जैसे ये इसका स्ट्रक्चर है, जब हम लोगों ने इस पर inversion centre या centre of symmetry अप्लाई किया तो जो हमारा एच वन है वो इस डायरेक्शन में आ गया यहाँ पर नीचे में, और एच टू है वो ऊपर आ गया। सिमिलरली हमारा फ्लोरीन एटम है वो ऊपर की तरफ चला गया नंबर एक वाला, और नंबर टू वाला फ्लोरीन जो है वो नीचे आ गया दोस्तों, है ना। ये क्या है, ये इक्विवेलेंट स्ट्रक्चर हमें मिला है दोस्तों, है ना। जब हम लोग इसमें एक बार और centre of symmetry अप्लाई करते हैं तो हमें इस प्रकार का स्ट्रक्चर देखने को मिलता है, जो कि क्या होता है, आइडेंटिकल होता है। इससे क्या हो रहा है, इसमें क्या हो रहा है कि जो एच वन है वो फिर से अपनी जगह पर आ गया दोस्तों। अगर इसे हम लोग दोस्तों एनिमेशन के जरिए समझना चाहें तो हम लोग इस प्रकार से समझ सकते हैं। जैसे देखिए,
ये जो स्ट्रक्चर आप लोग देख रहे हैं दोस्तों, ये हमारा वन टू डाइफ्लोरोएथिलीन का स्ट्रक्चर है। अगर मैं आप लोगों को इसका सिस फॉर्म दिखाना चाहूँ तो ये इस प्रकार से होता है। इसमें जो एटम होता है वो एक ही तरफ होता है दोस्तों, जैसे कि यहाँ पर फ्लोरीन एटम है वो एक ही तरफ प्रेजेंट है और जो हाइड्रोजन एटम है वो एक ही तरफ प्रेजेंट है। तो इसे हम लोग कहते हैं सिस फॉर्म, है ना। तो हम लोग इसके ट्रांसफॉर्म में हम लोग centre of symmetry को देख रहे थे, तो इसमें कैसे होगा, ये हमारा इसका ट्रांसफॉर्म है वन टू डाइफ्लोरोएथिलीन का, है ना। तो इसमें क्या है, सी टू एक्सिस प्रेजेंट होता है। इसे मैं आप लोगों को रोटेट करके दिखाना चाहूँ तो ये इस प्रकार से इसमें रोटेशन होता है। तो हम लोग इसमें inversion centre किस प्रकार से देख सकते हैं, हम लोग इस प्रकार से देख सकते हैं। जैसे कि हम लोगों ने यहाँ पर पॉइंट इमेजिन किया है जो कि ग्रीन कलर में दिख रहा है सेंटर में, है ना, ये यहाँ पर दिख रहा है, है ना। तो हम लोग चाहे इस डायरेक्शन में आगे बढ़े चाहे इस डायरेक्शन में आगे बढ़े, हम लोगों को फ्लोरीन एटम दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर हमारा inversion centre प्रेजेंट है, और इस डायरेक्शन में आगे बढ़े ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ तो हमें हाइड्रोजन एटम देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर भी inversion centre प्रेजेंट है। अगर मैं आप लोगों को इन्वर्ट करके दिखाना चाहूँ तो इस प्रकार से इन्वर्ट होता है, ये इस प्रकार से, ठीक है, दिख रहा है इस प्रकार से, इस तरीके से ये इन्वर्ट हो जाता है दोस्तों।
नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग। ये जो स्ट्रक्चर है दोस्तों, ये हमारा क्रोमियम हेक्सा कार्बोनाइल का स्ट्रक्चर है। इसमें कितनी डिग्री का इसमें एंगल है, सभी मॉलिक्यूल के बीच में 90 डिग्री का एंगल है दोस्तों। इसमें ये इस तरीके से इसमें 90 डिग्री का एंगल होता है ना। मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँ तो इस प्रकार से इसमें 90 डिग्री का एंगल होता है, ठीक है। तो इसमें कौन सा एक्सिस प्रेजेंट होगा, इसमें 90 डिग्री का एंगल है तो इसमें सी फोर प्रिंसिपल एक्सिस होगा दोस्तों, कुछ इस प्रकार से इसमें है ना। अगर अब मैं आप लोगों को रोटेट करके दिखाना चाहूँ तो ये इस प्रकार से इसमें रोटेशन होगा 90 डिग्री का, ये इस प्रकार से है ना, ये इस प्रकार से। तो हम लोग ज़्यादा इसमें एक्सिस ऑफ symmetry, तो इसमें हम लोग inversion centre को कैसे देख सकते हैं, जैसे हम लोग यहाँ पर पॉइंट इमेजिन कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम लोगों ने सेंटर में हम लोगों ने पॉइंट इमेजिन किया और हम लोग चाहे ऊपर की तरफ आगे बढ़ें या नीचे की तरफ, है ना, हमें सेम मॉलिक्यूल या एटम देखने को मिलेगा दोस्तों। तो इसमें क्या हो जाएगा, inversion centre. सिमिलरली हम लोग यहाँ से या यहाँ से भी देखना चाहें तो यहाँ पर भी inversion centre प्रेजेंट है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग दोस्तों। ये हमारा फेरोसिन का स्ट्रक्चर है फ्रेंड, कुछ इस प्रकार से होता है इसका स्ट्रक्चर। अगर हम इसमें सेंटर ऑफ इन्वर्जन या inversion centre देखना चाहें तो इस प्रकार से देख सकते हैं। हम लोग यहाँ पर सेंटर में इसका पॉइंट इमेजिन कर सकते हैं। यहाँ पर दिखाई दे रहा है जो अभी ब्राउन कलर का है वो येलो कलर का हो गया। हम लोगों ने जब पॉइंट इमेजिन किया तो, तो हम लोग इस डायरेक्शन में आगे बढ़ें चाहे इस डायरेक्शन में हमें सेम मॉलिक्यूल देखने को मिलेगा नाइट्रोजन एटम, है ना, क्योंकि ये जो है ये पायरिडीन रिंग है दोस्तों, है ना, इसमें सिक्स पायरिडीन रिंग है, है ना, कुछ इस प्रकार से इसमें होता है पायरिडीन रिंग। तो चाहे हम लोग इस डायरेक्शन में आगे बढ़ें चाहे इस डायरेक्शन में हमें सेम नाइट्रोजन एटम ही देखने को मिलेगा। और अगर हम लोग इस डायरेक्शन में भी आगे बढ़े या इस डायरेक्शन में तो हमें नाइट्रोजन एटम देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर inversion centre प्रेजेंट है दोस्तों फेरोसिन के केस में। लास्ट एग्जांपल देखते हैं दोस्तों हम लोग 18 क्राउन 6 में, है ना। तो इसका स्ट्रक्चर बुक में हमें इस प्रकार से देखने को मिलता है टू डी स्ट्रक्चर, लेकिन इसका स्ट्रक्चर दोस्तों इस प्रकार से होता है, इस प्रकार से। ऐसे बनाना चाहूँ तो ये एस बन रहा है यहाँ पर, है ना। तो इसका स्ट्रक्चर हमें बुक में इस तरीके देखने को मिलता है, लेकिन इसका स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से होता है दोस्तों। तो इसमें inversion centre हम लोग कैसे देख सकते हैं, हम लोग कैसे अप्लाई कर सकते हैं,
तो इस प्रकार से कर सकते हैं, इसके सेंटर से इस प्रकार से, है ना। जो ग्रीन कलर के डॉट दिख रहा होगा, पॉइंट दिख रहा होगा दोस्तों, वो inversion centre है। और हम लोग इस डायरेक्शन में आगे बढ़ें चाहे इस डायरेक्शन में हमें सेम मॉलिक्यूल देखने को मिलेगा दोस्तों। तो इसमें इन्वर्जन आपको दिखाना चाहूँ तो इसे इस प्रकार से इन्वर्ट कर सकता हूँ, इस प्रकार से ये इन्वर्ट हो जाता है दोस्तों।
इस प्रकार से, है ना। जो ये वाला मॉलिक्यूल है वो यहाँ आ जाएगा और ये वाला मॉलिक्यूल है वो यहाँ आ जाता है दोस्तों। इस प्रकार से इसमें इन्वर्जन देखने को मिलता है। तो ये था दोस्तों centre of symmetry या inversion centre का डिटेल एक्सप्लेनेशन। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा दोस्तों। पसंद आया तो लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड सर्कल में ये वीडियो को जरूर से शेयर कीजिएगा दोस्तों, और आपके अपने चैनल relatechemistry को जरूर SCRIBE⭕⭕⭕ कीजिएगा दोस्तों। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू।